तो हर प्रफा ड़र कर लेबल समत प्रिश ली बार इस बार था भी सही था इस बार था प्रब्र हो चुका है पिछले से इस बार अच्छा पेपर आया है मतलब सरल था स्टेटमेंट वाले जो पिछली बार ज्यादा थे इस बार कितने दिखने को केवल दो त्रीका इस बार पिछली कि पिछली कि अपत्र है अपने कितना टेम्ट किया लग रहा है सही वाले थे थोड़ी तुक्के मारे गए तुक्के तुमारे हैं वाट रही है कितने मॉक टेश्ट लगाया था अपने मैंने 30 30 लगाया था इस बार ने के क्वेस्टन और एकोनोमी जाद बता है तो इकोनोमी के हां थोड़े था लगा इन्वायरमेंट के कम क्वेस्टन आये इस बार तो उसके लिए आपने करेंड के कुश्टन के थे उसके लगभग आपने किया यहां मैंने किया बाइव टेक थैसे बहुत है यह इस्ट्री और जो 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 गरॉपी आपका है उत्ते कुछ कुछ कितना आपने मौफ्टिस लगाया था मैंने मैंने तयारी कि दृष्टि आई से तो आपने आपने कोचिंग ली थे आउने कहा मुकरजी नगर करो कि आप महां से हाँ पर आए थे ओके बॉस से आई और भी कंडीडेट से जाने के पहले थो चलिए थाउनके तो मच आपको वीस्टो ओल दे बेस्ट क्या नम आपड़ किया नापने श्याज़ेब आपकर क्या यूश्ट इना क्यों पिश्ट्ना आप मे पर इस बार तो मतलब लेवल सही था मतलब कि अगर पढ़ा होगा बच्चा तो फिर अच्छा करते हैं मेरा क्योंकि रूची थोड़े जोग्रफी में तो इस वह से मझे जोग्रफी वाला पाड़ता था इस याद है उसका भी था लाइक का गया था भी मैं अब्स एनाइन सी किया मैंने तो और प्रेट शोशल रिस्पॉंसिबिल्टी का इक कुश्चन था तो अभी रिसेंटली एक वो ठीक फज गया था भी उसमें पड़ किया हैं अम्नोंक्स तो वो डैरिकली फज़िए था उसम अच्छी लगा कोश्चन तो वहां से प्रेजर के बाद थोड़ी नहीं याद रहता है बस यह ता टाइम जितना अधर टाइम मेंट होता है और रही बाद पेपर की इजी और टाप अभी पीस्ट है तो यह बनाएगी नहीं वो तो अपने हिसाब साही पेपर देगी तो हर पिछली बार नहीं था इस बार था लेकिन प्राब्लम हो रही थी लेकिन हम तो नहीं लगता कुछ लेवल अलग तो आपको यहां बनारा से त्यारी करें या फिर दिल्ली आप बड़े स्टड़ी करें कोई पूचिंग मगर आपने नहीं लिए स्टड़ी मैं अगर आपने करेंट अफेर्स के लिए वीजन आई इस कलिए थे अब को रिखा उसका रहा हां मैक्सिम सम्मेट था इन्वार्मेंटल में था जीग्राफी में था अब हिस्ट्री तो वही रहती है उते चेंज नहीं होती है बाइलोजी तो स्था वही था बाइलोजी में थोड़ा कान पूरे सब्जेक्ट में आपके लिए हमारे लिए कोई भी तुक्के वाजी नहीं कि आपने बोला 42 आपने अपने हिसाब से तो मतलब वाइसा नहीं है पर हमारा रूची मैथ में हैं हमारे लिए ये पेपर समान है सिसे मैठमेटिक्स में हमारे लिए रूची मैथ में जाज़ता है इस वार का पेपर पिछले साल की तुछ तो आसान रहा है आसान क्यों बोल रहा है पिछले साल के पैटर्ण से देखा जाए पिछले साल काफी टफ कुछ तुझे गया थे जो आउट अपकेंटेस्ट होते थे इस बार उससे नीचे ती क्वेश्चन से उस लेवल को टस्क से जहां तक लगता है कि पिछले बार उसको मेरिट गई थी जनरल की उससे इस बार हाई मेरिट जाएगी आपने कितने अटेम्ट की क्वेश्चन आज मैंने 90 हो गया तो सब्सक्राइश्ट कौन सा लगा कॉर्शन क्वालिटी हिस्ट्री जोग्राफी एकोनोमी अगर देख साइंस टेक के क्वेश्चन थोड़ा थोड़े बहुत तब तो इन्वार्मेंट एक लोजी के सब नॉर्मल के क्रेंट फेर आपको देखने को मुझा करेंट फेर क्वेश्चन थे लेकिन उतने नहीं थे जैसे पिछली बार या पिछले दो सालों का पैटन देखा जा है तो क्लाइमित लॉश्चन आपको याद हो हिस्ट्री या पॉलीटी में जैसे कि राष्पती से संबंदीथ क्वेश्चन थे जैसे कि राष्पती सदन को कब बर्खास कर सकता है या कैसे आगे बढ़ा सकता है उसकी करवाई को कैसे बाब्धित कर सकता है तो आपको लगा कि एजी था इसवार का पेपर तो कट आफ जाता जाने वाली है तो विकास भाई कितना कुश्चन नहीं कि आपको अल्मोस्ट 85 तो क्या लग रहा है कितने तुक्के मारे कितना सब्सक्राइब तो पिछले साल पिछल आपने पेपर देखा था उसके पेक्षाई आसान तो पीस्यास लेवल माम मिला जुला के आया था तो और पॉलिटी और एकोनमी में कैसा रहा है अगली साल हुजरा अपने अपने इकोनमी कहा प्रक्राइब यूटूब से उस्टेडिश आपको बढ़ाते हैं तो पॉलिटी का कैसा रहा है वाल्टी को अस्वार्षानी था प्रीपिएस मतले तब होई पिछला ही जल रहा ह करेंट पेर के लिए देखा जाया तो पैसे बहुत साथ क्यूशन हमने वीजंका पढ़ा था उससे मैच कर रहा है था पीवाइक्व कितने साल के लगा लगा दिए सभी जितने भी मैंने अभी देखा लड़को को आपका कैसे पीवाइक्यू से जो और आपकी हो जा रहा है पॉल्टी देखा जाए लगबाग सब हो जाए का तुछाद की इसे चोड़ दिया जाए तो पीवाइक्यू का इतना रोल आपको दिखा पीवाइक्यू है अपने कितने साल का लगा डाले हैं पॉल्टी जेओग्राफिय उनमें सब्सक्ते ज्यादा टाइम टेकिंग आपक अब वो सबसे बड़ा रोल प्ले करने वाला चलिए विश्वाल देश्टा